और कुछ तो हमने नोटिस दिए हैं, उस पर चर्चा भी निर्धारित हो गई। 130 के अंतर्गत विशेष तौर से जो नोटिस दिया है हमने, बारिश और बरसात के कारण जो नुकसान हुआ है और जान माल का नुकसान हुआ है अब की बार भी और पिछले साल से, और उस सारी चीज़ को लेकर के चर्चा करने के लिए आज समय निर्धारित हुआ है नियम एक सौ तीस के अंतर्गत। और इसके साथ साथ में जो और भी मुद्दे हैं, जिन मुद्दों को लेकर के हमने अपनी स्ट्रेटजी बनाई है और निश्चित रूप से उन सारे मुद्दों को लेकर के हम चर्चा करेंगे। कानून व्यवस्था बहुत बड़ा विषय है। कल मॉब लिंचिंग में वहाँ बद्दी में एक चौराहे पर, सड़क पर ही पीट पीट करके एक आदमी को, एक लड़के को तो जान से ही मार दिया और दूसरा जो है वो ज़िंदगी और मौत के बीच में पीजीआई में एडमिट है और गिरफ्तारियां भी उसमें बहुत कम अभी तक हुई है। पंद्रह लोग जो वहाँ पर लाठियों और डंडे से पीट रहे थे उनको, वो वीडियो देखने लायक नहीं है जिस तरह के हालात बने हैं। और उसके साथ साथ में आ, जो प्रदेश में जो भ्रष्टाचार है, ये एक बहुत बड़ा मुद्दा है और कोई महकमा ऐसा नहीं रह गया जहां पर बड़े पैमाने पर, व्यापक स्तर पर, और कुछ जगह राजनेता, कुछ जगह अधिकारी इन सारी चीज़ों में इन्वॉल्व हैं, जो चिंता का विषय है। और ऐसे सारी बातों को लेकर के बाकी राजनीतिक मुद्दे तो है ही हैं, जो कमिटमेंट्स इनने की थी, जो गारंटी इनने दी थी, उन गारंटियों पर तो हम बात करेंगे ही करेंगे। और एक एक गारंटी से अपने आप ही मुकर गए। हम पहले ही कह चुके थे इस बारे में कि दस जन्म में भी कांग्रेस इन गारंटियों को पूरा नहीं कर पाएगी। हमारी बात कही हुई गलत नहीं थी और आज उन्हीं बातों से मुकर रहे हैं। हालात नहीं है, अगर हालात नहीं है तो कमिटमेंट क्यों की? चुनाव से पहले आप झूठ बोल करके लोगों को गुमराह करके जो है सत्ता हासिल करने के लिए, कुर्सी हासिल करने के लिए कुछ भी बोलते रहो और उसके बाद सत्ता आ जाती है, कुर्सी आ जाती है, उसके बाद आप मुकरते जाओ कि भाई आज की हालात नहीं है, आर्थिक स्थिति नहीं है। कर्मचारी आज महसूस कर रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार के दौरान जो मांगा गया वो दिया गया। एरियर्स उनके दिए गए, डीए की किस्तें उनकी अदा की गई, मेडिकल रिम्बर्समेंट के सारे जो जो पेंडिंग बिल्स थे उस पर पेमेंट की गई उनको। और आज ना उनको मेडिकल रिम्बर्समेंट मिल पा रही है, ना डीए मिल रही है। यहाँ तक कि नौबत यहाँ तक आ गई है कि समय पर तनख्वाह देने के लाले पड़ गए। तो इन तमाम मुद्दों को लेकर के आज जो मुख्यमंत्री इन सारी बातों को लेकर के जवाब दो, जो जो मुख्यमंत्री कहते थे हम कर्मचारी हितैषी हैं, आज ये ये उनके खिलाफ नारे लगाने वाले कौन लोग हैं जो सचिवालय के बाहर लगातार पिछले लंबे समय से जो है वो हर रोज वहां पर नारे लगा रहे हैं अपने मुद्दों को लेकर के। और इसके अलावा बहुत सारे चीज़ें ऐसी हैं जिन बातों को लेकर के बात करने की मुझे लगता है कि जो गुंजाइश है उन पर हम बात करेंगे और सरकार को जवाब देना होगा।
सर, मुख्यमंत्री ने कहा है कि सर्वदलीय बैठक में विपक्ष नहीं आया, ये गलत परंपरा है, इस तरह की चीजें नहीं होनी।
देखिए, अगर उनने ये कहा है तो उन्होंने ये गलत कहा है। सर्वदलीय बैठकें पहले भी हुई है, कई बार, एक बार नहीं अनेकों बार वो नहीं आए। और कल जो खासतौर से जो परिस्थिति बस नहीं आना हो पाया तो हम उसी तक ही सीमित थे। लेकिन अगर परंपराओं का जिक्र कर रहे हैं, परंपराओं की धज्जियां तो आप लोगों ने उठाई है, उड़ा, उड़ाई है, कांग्रेस ने उड़ाई है। इस बात को लेकर के बड़ा स्पष्ट रहें सरकार के। और मुझे इस बात को लेकर के हम विधानसभा के अध्यक्ष के बारे में सम्मान रखते हैं उनके प्रति, लेकिन एक बात विधानसभा के अंदर अध्यक्ष महोदय जो कहें, जिस तरह का निर्णय करें, उस पर हम बहुत ज़्यादा नहीं बोलते, वो बात वहीं खत्म होनी चाहिए और खत्म होती भी है और हमने खत्म की भी। लेकिन विधानसभा के बाहर जा करके सार्वजनिक कार्यक्रम में अपने कुलीग्स के बारे में, अपने सहयोगी विधायकों के बारे में कहें कि छह के सर कलम हो गए और तीन के आरी के नीचे है, इसके लिए अध्यक्ष महोदय को माफी मांगनी चाहिए।
ठाकुर साहब, पहली बार ऐसा हो रहा है कि बैठकें बढ़ाकर जो हैं वो दस कर दी गई हैं। किस तरीके से देखते हैं आपकी जो ये बढ़े हुए दिन हैं उसमें ज़्यादा समय मिल पाएगा विपक्ष को सत्ता पक्ष को घेरने?
निश्चित रूप से मुझे लगता है कि जितना लंबा सत्र होता है विपक्ष को अपॉर्चुनिटी मिलती है और उस अपॉर्चुनिटी को अवेल करेंगे। Thank you thank you.
Thank you.